अभी आप इस वक्त कैनेडा में बैठी हुए और आपको पीयार लेना है लेकिन पीयार लेने से पहले आपको आइल्स का एक्जाम क्लियर करना है आपने सब कुछ कर लिया लेकिन आइल्स का रीडिंग जो है वह इंप्रूव नहीं हो रहा है या फिर आप लोग अभी इंडि करके बताने वाला हूं कि ऐसे आप लोग कैसे अपनी रीडिंग को रॉकेट स्पीड की तरह इंप्रूव कर सकते हैं चलिए स्टूरंट्स हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप लोग सीधा स्क्रीन के उपर देखिए स्टूरंट्स कल मैंने आपको बताया था कि आप लो आपको किस ताइप के क्वेस्टन बना के डालता है सब कुछ आपको इस मैठेड से सीखने को मिलेगा वो भी अपने आप आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ेंगे सब कुछ अपने आप होना स्टार्ट हो जाएगा ध्यान से देखिए स्टूरंट् आपको सारे आंसर्स पहले ही लिख लेने चालीस के चालीस आंसर लिख लेने जैसे यहां पर आपको स्क्रीन के उपर दिख रहे हैं सेवन डूफ आपके सामने हैं और सभी की आंसर्स मैंने आपके सामने लिख दिए अब मैंने क्या करना है यह जो आंसर्स हैं इनको मैंने जाके डूंडना है कि कौन सा अंसर कहां पर है, कौन सी लोकेशन के उपर है, उसका अंसर क्यूं कैसे आया, आप यह प्रैक्टिकल देखिए, क्यासे आपकी वोक्याबलरी, क्यासे आपका सब कुछ इंप्रूव होता है, तो पहले क्वेशन को अब रीड करतें, क्या लिखा, यह जो तीन चीज़े हैं, इसके उपर आपके ट्रू फोल्स नॉट गिवन टिके होते हैं, हमने इसी मेथट को फॉलो करना, इसके इलाबा हमने कुछ एक्स्टा चीज नहीं करनी है, उसने लिखा है, नेल्जो जो है, वो किसी और अर्केस्ट्रा के उपर बेस्ट है, अर्के उपर बेस्ट है, किसी और के उपर डिपेंड नहीं है, तो इसका अंसर फॉल्स हो जाएगा, गर इसके बारे में नहीं बताया को अंसर नॉट गिवन है, यह दिखिए स्टूर आपके सामने यह नेल्जो लिखा हुआ है, उसके बाद इसको रेफर किया हुआ है, इ इसका मतलब क्या हुआ, सिंपल सा मतलब है, कि यह जो ओर्केस्ट्रा है, नेल्जो जो है, वो किसी और ओर्केस्ट्रा के उपर बेस्ट है, और ओर्केस्ट्रा के कॉनसेप्ट के उपर बेस्ट है, तो यह यहाँ पर आपको वग्याबलरी सीखने का मौका मिल रहा है, देंक आते हैं answers में, next question की तरफ हम बढ़ते हैं, question में इसने लिखा है an ability to read music is essential, इसका मतलब क्या है कि आपको music read करना आना चाहिए, ये जरूरी है, अगर नहीं आएगा तो आप मतलब ये काम नहीं कर सकते हैं, तो अगर तो मेरा passage भी यही बता रहा है कि music read करना आना चाहिए, तो true हो जाएगा, अगर इसका उल्टा बता रहा है मतलब वो ये बता रहा है, इसका उल्टा क्या होगा मतलब वो ये बता रहा है कि हमें music read करना कोई compulsory नहीं नहीं भी आता, तो भी आप nails को join कर सकते हैं, तो ये रहा आपका second का location इसको देखते हैं, इसने कैसे बनाया हुआ है, पहले वाले sentence में ही answer clear कर दिया, participants should have basic music reading skills, participants के पास basic music reading skills होनी जुरूरी है, should have और वहाँ पर उसने क्या लिखा है, essential तो यहाँ पर भी आपके लिए काम की चीज़ है, should have और essential जो है, वो आपस में कैसे paraphrasing है, यह आपको note down कर लेना है, अपनी notebook के उपर next time, अगर इसके उपर कोई भी question आता है, तो आप राम से उसको tackle कर लोगे, next question की तरफ हम बढ़ते हैं, students, आप लोगों को मैं एक छोटी सी request कर रहा हूँ, इस channel को जुरूर subscribe कर लेना, और वीडियो को एक छोटा सा like देदना, यह हमने होंसला मिल जाता है, कि आप लोगों को कुछ समझ में आ रहा है, जो हम समझा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, आप लोगों की दिमाग में वो चीज़ जा रही है, next question में लिखा है, the N-Y-L-S-O might unsuitable for very advanced level music, यहां पर आप लोगों के लिए दुबरा से कुछ सीखने को मिल सकता है, तो अगर तो यह जो N-Y-L-S-O है, वो unsuitable है, सारे का सारा answer unsuitable के उपर टिका हुआ है, अगर तो वो unsuitable है, इस level के musicians के लिए, तो आपका answer true है, अगर इसने इसा बोल दिया कि यह सभी के लिए suit करता है, कोई ऐसी condition नहीं है, चाहे कोई भी level का बंदा हो, सब बंदे इसके लिए eligible हैं, तो आपका answer false हो जाएगा, अगर इसके वहाँ पर उसने question में क्या लिखा था इस चीज को, vocabulary सीखने का देखो, कितना बढ़िया मोकाब के पास, यहाँ पर उसने लिखा, advanced level of musician, और उसको वहाँ पर change करके लिख दिया कि अगर किसी बंदे ने इसकी degree की हुई है, तो क्या होगा, उस बंदे के लिए क्या हो सकता है, you may decide we are not the appropriate group for you, आप ये मतलब फैसला कर सकते हैं कि हम आपके लिए सही group नहीं है, मतलब क्या हो गया इसका, simple सी बात है, वहाँ पर उसने इसको unsuitable लिखा था, और यहाँ पर उसने उसको change करकर लिख दिया, कि हम आपके लिए सही group नहीं है, अगर आपने कोई graduation degree करी है, मतलब graduation degree करी है, मतलब आपने कोई advanced level कि आप musician हो, तो हम आपके लिए suit नहीं करते, तो इसका answer जो है, बढ़ true आगा, अब आप देखिए कैसे उसने एक तो unsuitable को change किया, एक इसको change किया, और आपका answer true हो गया, अगर आप लोगों को वक्याब की problem है, साथ-साथ में आपकी improve होती जाएगी, अब आपको unsuitable लिख लेना है अपनी notebook की उपर, और साथ-साथ आप में देख लेना है कि उन्होंने वहाँ पर उसको कैसे लिखाता, इससे आपकी vocabulary भी improve होनी start हो जाएगी, next question को हम read करते कहता है, इसका answer यहाँ पर not given दिखा रहा है, हम पीछे जाके देखते हैं कि इसका answer not given क्यों है, लेकिन उससे पहले आपको question क्यों पर time spend करना चाहिए, कि इसका answer true, what's not given कैसे होगा, तो इसका answer not given ऐसे होगा, अगर उसने इसके बारे में कोई pricing के बारे में कोई बात नहीं करी है, कि जो Nelzo concert है, वो किसी के लिए free है या नहीं है, अगर उसने कुछ बुला है, तो आपका answer true या false जाएगा, अगर उसने price की कोई बात नहीं करी है, तो आपका answer not given यह यहाँ पर इसकी location है, friends and family आपको दिखाई दे रहा है, अब हम इसको read करते हैं, we work with the goal of producing one to three very informal friends and family concerts per year, आप लोग यह सारा read कर सकते हैं, इसमें कहीं पर भी pricing की कोई बात ही नहीं हुई है, वैसे गर बात हो भी जाती, तो आपको यह check करना था, कि family और friends के लिए free है या नहीं है, उस चीज़ के उपर आपका answer टिकता, लेकिन यहाँ पर इसने आपका बहुत लगी हो कि यासा इसने कुछ लिखा ही नहीं है, प्राइस के बारे में, directly ही कुछ नहीं लिखा है, तो सीधा-सीधा ही यहाँ पर आपका answer जो है, वो not given हो गया, अब हम next पे चलते हैं, इस question में उसने लिखा है, rehearsals always involve the full orchestra playing together, अब इसको ना पीछे जाने से पहले आप आपको student इस basis के उपर यहाँ पर move करना है और इसके बाद passage में जाना है, तो इसका meaning समझो थोड़ा सा क्या कहने की कुछिश कर रहा है, इसने लिखा है, rehearsal always involve full orchestra, इसका मतलब क्या है, कि rehearsal जो होती है, उसमें हमेशा से पूरा orchestra किया जाता है, मतलब आप गर आप rehearsal कर रहे हो, त आपको पूरा orchestra करना पड़ेगा, तो अगर उसने ऐसा पीछे लिखा है, तो आपका answer हो जाएगा true, इसका उल्टा लिखा भी, इसका उल्टा क्या होगा, आपको यहाँ पर सोचना है, पीछे जाने से पहले, तो इसका उल्टा यह होगा, कि अगर उसने ऐसा लिखा है, कि rehearsal जो है, उसकी कोई जरूरत नहीं है, आप रहसल नहीं भी करते हो, full orchestra की रहसल नहीं भी करते हो, तो भी आपका काम चल जाएगा, कोई इसी बड़ी बात नहीं है, तो इस चीज़ को आपको पीछे जाके confirm करना है, यह answer यहाँ पर false दिखा रहा है, इसका मतलब सीधा सीधा है कि उसने यही लिखा होगा, कि rehearsal, जो है, वो कोई full orchestra उसमें involved नहीं होता, मतलब वो जरूरी नहीं है, अगर आप नहीं भी करते हो, तो भी आपका काम चल सकता है, तो हम देखते हो, कैसे बदल के लिखा है, तो यह देखिए, student यहाँ पर उसने location को भी थोड़ा सा reverse किया, यह when an emergency arises, अगर आपको कोई emergency है, आप नहीं रहसल कर पाए, तो it is fine, कोई problem नहीं है, तो आपको समझने वाली बात यहाँ पर क्या है, कि देखो question की nature वहाँ पर क्या लिखी है उसने, और answer की, जो nature है, answer को कैसे उसने paraphrase करके change कर दिया, वो चीज़ आपको समझना है, और यह जो problem वहाँ पर face करना पड़ा होगा, तो please यार चैनल को subscribe करें, वीडियो को like करें, अच्छी लग रही है, तो ऐसी वीडियो जोर भी बनाऊंगा, next question को हम read करते हैं, उसने लिखा था, conductor provides her services free to nylso, इसका क्या मतलब है, यहाँ पर तो answer false दिखा रहा है, इसका मतलब यह है कि free के उपा सारा answer मतलब टिका हुआ है, अगर उसके कुछ charges हैं, तो आपका answer जो है, वो false हो जाएगा, अगर उसने यह बताया ही नहीं कुछ भी कि charges हैं या नहीं है, तो आपका answer not given हो जाएगा, तो यह देखिए student आप यहाँ पर बड़ी मजेदार चीज है, conductor का जिकर उसने यहाँ पर किया हुआ है, यह सारा paragraph conductor के बारे में लिखा हुआ है, लेकिन इसका जो answer है, वो यहाँ पर दे रखा है, बहुत ज्यादा चलाक examiner, आपको समझना पड़ेगा कि IELTS में referencing जो है, वो कितना बड़ा role play करती है, अब यह देखो conductor का जिकर यहाँ पर किया, आगे उस substitute conductor can join to teach different sections, यह बात उसने कर दी, everyone is encouraged to play to their fullest potential, whatever they may be, but please recognize that while we do have a conductor, her role is to provide one-on-one instruction during the rehearsals, यहाँ तक cost की कोई बात नहीं हुए, अब आगे देखो उसने conductor का कोई नाम यहाँ तक नहीं लिया है, आगे वाले paragraph में, लेकिन सारे का सारा answer है, अगे वाले paragraph में, NYLSO is a self-supporting collective, we do not receive any other funding, the cost is $80 for each 6-week cycle, आगे देखो, payments are applied to the cost of rehearsal space, यहाँ पर देखो, conductor fees भी है उसमे, and photocopying machine, तो मतलब यहाँ पर इसकी payment के आपको charges pay करने पढ़े के, conductor की fees भी है, उसमे, rehearsal भी है, cost भी है, और photocopying music की भी cost है, तो क्या मतलब हुआ इसका, कि जो conductor है, उसकी fees है, तो इसका मतलब conductor को, पैसे दिये जाते हैं, अगर वो कोई services हमें दे रहा है, तो obviously इसका answer जो है, वो क्या हो जाएगा, false हो जाएगा, क्योंकि इसका, यहाँ भी इसने लिखा था, कि वो free of cost services देते हैं, तो answer इसका false हो जाएगा, अब इस questions दे भी student आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है, कि उसने उपर कुछ बात करी है, नीचे तक आपको देखना पड़ता है कही बरी, तो last वाले question को हम read कर ल देता, तो आपका answer false है, लेकिन ऐसा वहाँ पर लिखा होना चाहिए, कि वो कोई advice नहीं देता, अगर उसने इसका जिकर ही नहीं किया, कि वो advice देता है, नहीं देता है, तो आपका answer जो है, पर not given हो जाएगा, यहाँ पर answer not given दिखा रहा है, तो इसका मतलब हमें उसने N.Y.L S.O. ने कोई भी advice नहीं दी होगी, देखते हैं उसनों कैसे लिखा है, तो यह देखें, उसने साफ साफ लिखा हुआ है, you will need an instrument, a portable music stand, any other relevant accessories, you should bring a folder, your music together, and a soft lead pencil with an eraser for writing and changes, sheet music is provided, अब हमें यहाँ पर कोई भी advice नहीं दिखाई दे रही है, कि जो वहाँ पर जो N.Y.L.S.O. है, वो हमें को advice देता है, कि आपको यह वाला music purchase करना, हलांकि उन्हें recommend किया है, कि यह आपको लेकर आने है, लेकिन इसको लेकर bring or purchase आपस ने कभी भी synonyms नहीं हो सकते है, आपको यह recommendation दी जा रही है, कि आपको यह चीजें लेकर आनी है, लेकिन buy करने के उपर नहीं, आपको ब लेकिन यह answer काफी ज्यादा tricky answer था, hopefully वीडियो बहुत अच्छा लगवा होगा, student किसी को classes चाहिए, आपको number screen के उपर दिख रहा है, आप हमारे साथ contact कर सकते हैं, और अगर किसी भी student को material चाहिए, exam level का भी आप हमारे साथ contact कर सकते हैं, like देखे यार चोटा सा और वीडियो क share कर देना अपने friends तक, तांकि उनको भी इस चीज़ का benefit मिल सके,